नमस्कार दोस्तों, आशा है आप सभी के एग्जाम बहुत अच्छे जा रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम subject code B H I C one one two के Question paper को देखेंगे जो कि जून 2023 का होगा। Question paper की अगर हम बात करें तो पाँच क्वेश्चन आपको करने होंगे, एक यूनिट से दो क्वेश्चन और एक यूनिट से तीन क्वेश्चन। एक क्वेश्चन का आंसर जो है वो लगभग आप 400 वर्ड्स में देंगे। जैसे कि आप देखिए, पहला क्वेश्चन है सेवनटीन और एटीन जो सेंचुरी थी, इसमें जो हमारा संस्कृत साहित्य था उसके ऊपर एक लेख लिखना है। तो देखिए, इस चैप्टर की लगभग हमने जो पहला चैप्टर है उसकी वीडियो अपलोड कर रखी है, आप वहां से इस वीडियो को देख सकते हो। तो आपको पता चलेगा जो सेवनटीन और एटीन सेंचुरी थी, यानी कि सत्रहवीं जो अठारहवीं सदी थी, इसमें संस्कृत साहित्य का किस प्रकार से विकास हुआ, इसके बारे में आप पूरी तरीके से बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, बहमनी साम्राज्य के पतन के उपरांत दक्षिण में राजनीतिक गतिविधियों पर एक लेख लिखिए। यानी कि साउथ इंडिया में जब बहमनी साम्राज्य का पतन हो गया, वो समाप्त हो गया, तो उसके बाद दक्षिण में जो नए नए सरदार सरदारों का उदय हुआ और जो दक्षिण भारत की राजनीति थी उसमें किस किन वंशों का उदय हुआ, इसके बारे में आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, राठौड़ विद्रोह के स्वरूप की समीक्षा कीजिए। चौथा क्वेश्चन आपका टिप्पणी का होगा, जो अगर आपको इनमें से तीन क्वेश्चन आते हैं तो तीन क्वेश्चन ऊपर वाले ही कर देंगे आप, और नहीं आते तो फिर आप टिप्पणी पे, जैसे जहांगीर नामा जो कि एक किताब है जहांगीर की, कारखाना, शिवाजी और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, इनमें से किसी पे भी दो पर टिप्पणी आप कर सकते हैं। तो चार में से दो या तीन क्वेश्चन आप फर्स्ट यूनिट से कर सकते हो। और यूनिट नंबर जो टू है, भाग दो है, इसमें पहला क्वेश्चन है कि सेवनटीन सेंचुरी यानी कि सत्रहवीं सदी है, इसमें हिंद महासागर में जो व्यापारिक संजाल में भारतीय उपमहाद्वीप की केंद्रीय भूमिका का वर्णन कीजिए। यानी कि सत्रहवीं सदी में हिंद महासागर में जो व्यापार हो रहा है, व्यापारिक गतिविधियां हो रही है, जो भी कंपनियां आ रही हैं, उसमें भारत की क्या भूमिका है, ये आपको बताना है। एटीन सेंचुरी में वैष्णव भक्ति संप्रदाय में आए परिवर्तनों पर एक लेख लिखिए। यानी कि अट्ठारहवीं सदी में जो वैष्णव संप्रदाय था इसमें क्या क्या चेंजेस आए, अलवार, नैनार, इन सब के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा बताना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, सत्रहवीं और अट्ठारहवीं शताब्दी में पूरी भारत में मंदिर निर्माण की गतिविधियां आपको बतानी है कि ईस्ट इंडिया में सत्रहवीं अट्ठारहवीं शताब्दी में मंदिर किस प्रकार से निर्माण किए जा रहे हैं, उसमें कौन कौन सी शैली आ रही है, उसमें क्या क्या चेंजेस आ रहे हैं। आफ्टर that फिर से टिप्पणी का क्वेश्चन है, हुंडी, नूरजहां, शाही शिविर और कृषि संकट, किसी दो पर भी आप टिप्पणी कर सकते हो। जो इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट है वो यहाँ से अपने क्वेश्चन देख सकते हैं। तो I hope so आपके एग्जाम अच्छे जा रहे होंगे और आगे भी अच्छे ही जाने चाहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।